हेलो फ्रेंड, मैं kumar sourav, Solar Academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड, हम लोग आज के वीडियो में जानने वाले हैं On-Grid Solar System के बारे में, वो सिस्टम जिसे हम लोग Grid-Tie Solar System भी बोलते हैं। इस सिस्टम में हम जानेंगे On-Grid_System क्या है, कौन से सिस्टम को हम On-Grid_System बोलते हैं, दूसरा ये On-Grid_System जो है उसका कनेक्शन कैसे किया जाता है, ऐसा कैसा कनेक्शन हम करें कि वो कनेक्शन On-Grid_System कहलाए। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम लोग पहले जान लेते हैं कि On-Grid_System क्या है। तो On-Grid_System जो है ये solar पीवी सिस्टम यानी solar फोटोवोल्टिक सिस्टम ही है। On-Grid Solar System का मतलब ही होता है ग्रिड ऑन, मतलब जो ग्रिड है वो ऑन के कंडीशन में है, यानी वो ग्रिड चालू है, ग्रिड का कनेक्शन होना चाहिए, ग्रिड ऑन होना चाहिए इस सिस्टम में। इस solar system में जितना एक्स्ट्रा एनर्जी हम जनरेट करते हैं उस एनर्जी को हम ग्रिड में फीड कर सकते हैं, यानी ग्रिड में हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पे हम उसे वापस ले भी सकते हैं। दिन में हम जनरेट करके उसे ग्रिड में फीड कर सकते हैं एक्स्ट्रा एनर्जी को, और हम रात के समय उस एनर्जी को वापस हम यूटिलाइज कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। बेनिफिट है इस On-Grid_System का ये कि ये सिस्टम बहुत सिंपल, बहुत साधारण है, इसे हम आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी अदर सिस्टम के मुकाबले ये बहुत इजी वे में और बहुत सिंपल तरीके से इंस्टॉल हो जाता है। दूसरा अच्छा बेनिफिट ये है कि बाकी जितने भी solar system होते हैं उनसे बहुत सस्ता है ये सिस्टम। बाकी सिस्टम थोड़ा कॉस्टली होता है, बट ये सिस्टम जो है On-Grid_System ज़्यादा सस्ता है बाकी के मुकाबले। ये On-Grid_System हम वही लगा सकते हैं जहां ग्रिड का यूटिलिटी हो, यानी ग्रिड का कनेक्शन हो, मेन का कनेक्शन हो। अब ये मेन क्या है मैं आपको डिटेल्स में समझाता हूँ। जो आप इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हो घर में, जो बल्ब, पंखा, टीवी, फ्रिज जो भी चलाते हो, जो वो कनेक्शन जिस पोल से आप ले रहे हो तो वो उसका कनेक्शन वहाँ से होना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता दूं On-Grid Solar System के बारे में कि ये On-Grid_System हम वही लगा सकते हैं जहाँ पे दिन के समय गवर्नमेंट का सप्लाई है वो कंटिन्यू रहे, यानी वो बीच में लाइट अगर चला जाता है, लाइट कट जाता है या फिर किसी भी वजह से लाइट अगर रुक जाए तो solar system भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं करता। हम देखते हैं On-Grid Solar System को हम कैसे कनेक्ट करते हैं, कौन-कौन से इक्विपमेंट हम कैसे कनेक्ट करते हैं। तो ये On-Grid_System को हम, मैंने अब आपको बताया कि Grid-Tie Solar System भी बोलते हैं। तो इसमें हम लोग कुछ कुछ इक्विपमेंट्स यूज करते हैं, जैसे कि हम लोग Solar Panel यूज करते हैं। ये देख पा रहे हो ये सन है। Solar Panel का से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा वो डीसी करंट होगा, यानी डायरेक्ट करंट होगा। उस डायरेक्ट करंट को यानी डीसी करंट को हम किसमें देंगे, इन्वर्टर में देंगे। तो इन्वर्टर, इन्वर्टर में इनलेट हो जाएगा, यानी इनसाइड हो जाएगा, इनलेट जो पावर होगा वो डीसी होगा, और आउटलेट जो बाहर निकलेगा इन्वर्टर के बाद तो वो एसी करंट यानी अल्टरनेटिंग करंट के रूप में बाहर निकलेगा इन्वर्टर से। अब वो, वो इन्वर्टर क्या करेगा, उसे दो भाग में बांट देगा, मतलब उसे दो जगह सप्लाई देगा। एक सप्लाई देगा हमें घर में, मतलब हम घर में यूज कर सकते हैं, जितने भी इक्विपमेंट्स हम यूज करते हैं उसका यूज कर सकते हैं। दूसरा सप्लाई जो देगा वो ग्रिड में देगा। अब पहले हम जान लेते हैं जो घर में यूज कर रहे हैं हम, मान लो आप घर में जो एसी करंट, अल्टरनेटिंग करंट जो यूज कर रहे हो वो अगर कम यूज कर रहे हो, जितना जनरेट कर रहा है उससे आप कम यूज कर रहे हो, बाकी जो बच गया एनर्जी को क्या करेगा इन्वर्टर, ग्रिड में फीड कर देगा। अब ग्रिड में जो फीड करेगा, बीच में हम एक लगाते हैं मीटर जिससे हम लोग बोलते हैं नेट मीटर। मैंने इस नेट मीटर के, के ऊपर स्पेशली मैंने एक वीडियो बनाया है, डिटेल्स में समझाया हूँ कि नेट मीटर कैसे काम करता है, उसका पूरा सिस्टम बताया हूँ। नेट मीटर जो है ये चार अलग-अलग कंडीशन में काम करता है, On-Grid System में ही काम करता है और ये चार अलग-अलग कंडीशन में काम करता है। तो चारों कंडीशन को मैं समझाया हूँ एक वीडियो में, आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा। इस वीडियो के एंड में आप जब एंड तक पहुंचोगे वहाँ ऑप्शंस आएगा, सजेशन, चार वीडियो सजेशन में आएगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो वो वाला वीडियो। तो ये नेट मीटर जो है ये क्या करता है, एक बाई डायरेक्शनल काम करता है। मतलब इसे हम इस नेट मीटर के जरिए हम करंट फीड भी कर सकते हैं, यानी करंट भेज भी सकते हैं ग्रिड में, गवर्नमेंट वाला सप्लाई जहाँ होता है वहाँ हम दे भी सकते हैं, और इसी मीटर के जरिए हम वापस ले भी सकते हैं। मतलब हम अगर जितना एनर्जी दे रहे हैं तो उसका डेटा यहाँ, डेटा यहाँ पे फिल होगा, और जितना एनर्जी हम ले रहे हैं, हम दिन के समय जो एनर्जी जनरेट होगा पैनल के द्वारा हम तो दिन में दे रहे हैं इसके जरिए, और रात में जो हम लेंगे इस नेट, नेट मीटर के जरिए तो ये भी उसे बैलेंस करेगा। मतलब जितना आप दोगे और जितना आप लोगे, इसका जो बैलेंस जो बच जाएगा वो नेट मीटर शो करेगा। अगर आप ज़्यादा एनर्जी दे रहे हो और कम एनर्जी ले रहे हो तो then क्या होगा, आपको पॉजिटिव में दिखाएगा। अगर यही चीज़ आप अगर कम एनर्जी दे रहे हो दिन में और रात, रात में ज़्यादा एनर्जी आप यूज़ कर रहे हो घर में, then क्या होगा, आपको नेगेटिव में दिखाएगा। तो कुछ इस तरह का काम करता है On-Grid Solar System. बहुत इजी और सिंपल फिगर दिखा रहा हूँ ताकि आप समझ पाओ कि किसका कनेक्शन किससे किया जाता है। जैसे पैनल, पैनल का कनेक्शन क्या आता है इन्वर्टर से, इन्वर्टर का फिर आउटपुट जो निकलता है एक चला जाता है मेन में, ग्रिड में, दूसरा होम यानी घर में। अब ये जो जाता है मेन में, बीच में एक लगता है नेट मीटर जो बैलेंस करने का काम करता है, और ग्रिड किसे बोलते हैं, जहां से गवर्नमेंट का सप्लाई आता है। तो कुछ इस तरह से On-Grid Solar System काम करता है। और मैं आपको बता दूं कि अभी आपको मैंने कुछ देर पहले बताया भी कि ऑन ग्रिड तभी काम करेगा जब ग्रिड का यूटिलिटी होगा। अगर ग्रिड अगर नहीं होगा, यानी जहां से आप इलेक्ट्रिसिटी ले रहे हो अगर वो पार्ट नहीं होगा, देन आप On-Grid Solar System नहीं लगा सकते हो। अगर आपको कुछ जानना हो, कुछ पूछना हो, कुछ सजेशन देना हो, देन कमेंट जरूर करना आप हमें। तो आज हमने जाना On-Grid Solar System के बारे में। कैसा लगा वीडियो आपको? अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब नहीं कर रखे हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम हर एक वीडियो में कुछ नया टॉपिक लेके आते हैं solar से रिलेटेड। तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।